नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। नागरिकता संशोधन विधेयक को लेकर विपक्ष मोदी सरकार पर फिर हमलावर है। दरअसल जहां सरकार इसे राष्ट्रहित में बता रही है, वहीं विपक्ष का कहना है कि सरकार अवैध प्रवासियों की परिभाषा को ही बदलने का प्रयास कर रही है और ये जो नागरिकता संशोधन विधेयक है, इसके जरिए सरकार जो अभी एनआरसी की प्रक्रिया चल रही है खासतौर पर असम में, उस प्रक्रिया को ही निरर्थक बनाने का प्रयास कर रही है। ऐसा विपक्ष का आरोप है, बड़ा आरोप है। खासतौर पे विपक्ष के साथ साथ अब जो बीजेपी के सहयोगी दल हैं, चाहे जनता दल यूनाइटेड हो, लोक जनशक्ति पार्टी हो, चाहे वो शिवसेना हो, सरकार के विरोध में आ गए हैं और कह रहे हैं कि हम इस विधेयक का विरोध करेंगे संसद में। वहीं प्रधानमंत्री आश्वस्त कर चुके हैं कि ये विधेयक को हम पास करा कर रहेंगे। तो आइए आपको अपनी इस रिपोर्ट में बताते हैं कि दरअसल ये विधेयक है क्या, इसका उद्देश्य क्या है और इसका विरोध क्यों हो रहा है। आइए सबसे पहले जानते हैं कि ये विधेयक है क्या। नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन करने के लिए लोकसभा में नागरिकता विधेयक लाया गया था। इस विधेयक के जरिए अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अल्पसंख्यक समुदायों, हिंदुओं, सिखों, बौद्धों, जैन, पारसियों और ईसाइयों को बिना समुचित दस्तावेज के भारतीय नागरिकता देने का प्रस्ताव रखा गया है। इसमें भारत में उनके निवास को, निवास के समय को 12 वर्ष के बजाय 6 वर्ष करने का प्रावधान है। यानी अब ये शरणार्थी 6 साल बाद ही भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस बिल के तहत सरकार अवैध प्रवासियों की परिभाषा बदलने के प्रयास में है, ऐसा विपक्ष का आरोप है। वैसे देखा जाए तो एनआरसी और नागरिकता संशोधन बिल एक दूसरे के विरोधाभासी भी नजर आ रहे हैं, क्योंकि जहां एक और नागरिकता संशोधन विधेयक में बीजेपी धर्म के आधार पर शरणार्थियों को नागरिकता देने पर विचार कर रही है, वहीं एनआरसी में धर्म के आधार पर शरणार्थियों को लेकर कोई भेदभाव नहीं है। इसके अनुसार 24 मार्च 1971 के बाद अवैध रूप से देश में घुसे प्रवासियों को निर्वासित किया जाएगा। इस वजह से असम में नागरिकता और अवैध प्रवासियों का मुद्दा राजनीतिक रूप ले चुका है। कांग्रेस, शिवसेना, जदयू, Asom Gana Parishad और तृणमूल कांग्रेस इस विधेयक के विरोध में हैं। कांग्रेस का कहना है कि यह 1985 के ऐतिहासिक असम करार के प्रावधानों का उल्लंघन है, जिसके मुताबिक 1971 के बाद बांग्लादेश से आए सभी अवैध विदेशी नागरिकों को वहां से निर्वासित किया जाएगा, भले ही उनका धर्म कुछ भी हो। दरअसल इस मामले ने तूल तब पकड़ा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गत सप्ताह असम में एक रैली को संबोधित करने गए। वहां प्रधानमंत्री ने कहा कि एनआरसी की प्रक्रिया के दौरान आप लोगों को जो दिक्कतें हुई हम उस सभी से जानते हैं, उन सभी को हमने देखा है और आपकी जो समस्याएं बरसों से अटकी हुई थी और आपने दशकों तक जिन समस्याओं का सामना करना करना पड़ा है आप लोगों को, हम उन समस्याओं से आपको निजात दिलाना चाहते हैं और आप बस समझिए कि आपको इन समस्याओं से निजात मिलने ही वाली है। प्रधानमंत्री ने पूरा भरोसा दिलाया है कि जो नागरिकता संशोधन विधेयक है उसको बीजेपी लोकसभा में जरूर पेश करेगी, संसद में जरूर पेश करेगी, इसको पास कराया जाएगा और सभी के साथ जो सबका साथ सबका विकास की अवधारणा है सरकार की, उसको सही रूप में लागू किया जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि संसद का सत्र खत्म होने को है, अब अंतिम समय में जेपीसी इस मामले पर अपनी रिपोर्ट दे रही है। जेपीसी ने भी जो संशोधन सुझाए थे, जो खासतौर पर विपक्ष के सदस्य हैं, उन सदस्यों का सीधा सीधा आरोप है कि हमारे संशोधनों को सत्तारूढ़ पार्टी के सदस्यों ने खारिज कर दिया अपने बहुमत से। तो अब जो सदस्य थे समिति के, चाहे वो सीपीएम के हों, तृणमूल कांग्रेस के हों, Asom Gana Parishad के हों, कांग्रेस के हों, उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि ये जो संविधान की मूल भावना उसके खिलाफ है। धर्म के आधार पर नागरिकता की अगर बात की जा रही है तो वो सरासर गलत है। अब जेपीसी की रिपोर्ट में ही जब इतना हंगामा है तो सदन में क्या होगा? आइए आपको एक चीज़ और इस विधेयक से जुड़ी खास तौर पर समझाते हैं। अब प्रधानमंत्री के इस आश्वासन के बाद कि हम नागरिकता संशोधन विधेयक पास कराएंगे, असम के जो हालात हैं वो थोड़े से बीजेपी के लिए मुश्किल होते नजर आ रहे हैं। वो ऐसे कि असम के दो महत्वपूर्ण संगठनों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की टिप्पणी पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है और राज्य के लोगों से आगामी लोकसभा चुनाव में भाजपा को हराने का अनुरोध किया है। मोदी ने जब घोषणा की कि विवादित नागरिकता कानून 2016 संसद में जल्द ही पारित कराया जाएगा, तो ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन और कृषक मुक्ति संग्राम समिति ने विधेयक को अलोकतांत्रिक और असंवैधानिक बताते हुए कहा कि अगर विधेयक संसद में पारित किया गया तो वह कानूनी लड़ाई शुरू करेगा। उन्होंने कहा कि मोदी ने साफ कर दिया है कि वह 2019 का संसदीय चुनाव भारत के लिए नहीं बल्कि विदेशियों के लिए लड़ेंगे। और असम में ही बीजेपी की जो मुख्य प्रतिद्वंदी है कांग्रेस, उसने भी बीजेपी पर खासतौर पर प्रधानमंत्री पर धार्मिक और भाषाई आधार पर असम को बांटने का आरोप लगाया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रिपुन बोरा कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी यह नहीं जानती कि वह चाहती क्या है, क्योंकि असम समझौता और नागरिकता संशोधन विधेयक 2016 एक साथ लागू किए ही नहीं जा सकते। कांग्रेस का कहना है कि मोदी हिंदू बांग्लादेशियों को केवल वोट बैंक की राजनीति के लिए असम में लाना चाहते हैं। तो इस तरह देखा आपने कि समझा आपने कि नागरिकता संशोधन विधेयक है क्या, इसके उद्देश्य क्या है और सरकार को किन मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है इसको संसद में पास कराने के लिए। चाहे अब प्रधानमंत्री वादा कर चुके हों असम में, लेकिन ये जो विधेयक है सरकार के गले की फांस तो बन ही गया है। मुश्किल होगा चुनावी वर्ष में इस पे आगे बढ़ पाना, क्योंकि सरकार पर इस तरह के आरोप भी लग रहे हैं कि अब तक उसने क्या किया। जो ठीक है आप विधेयक 2016 में ले आए थे, लेकिन उसके बाद ये विधेयक क्यों नहीं आगे बढ़ पाया, जेपीसी ने इतना समय क्यों ले लिया, ऐसे कई तरह के सवाल हैं। फिलहाल हम आपको इस रिपोर्ट से ये बताने आए थे, समझाने आए थे कि मुद्दा क्या है। इस मुद्दे पर हमारी निगाह बनी रहेगी, जो भी अपडेट्स आएंगे हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। धन्यवाद।